आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम ABHAS SAINI है, Verbal Maths by Abhas Saini में आप सभी का स्वागत है। आई होप कि आप लोग मुझे ठीक से सुन पा रहे हैं, विजिबिलिटी भी ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आया हूँ, आपको पता ही होगा अगर आया हूँ तो इंपॉर्टेंट सेशन लेकर ही आया हूँ। तीन सवाल कराऊंगा, एक, दो और तीन। ध्यान से समझ लेना कंसेप्ट वन बाय वन। पहला सवाल है कि 35% of goods were sold at a profit of 65% while the remaining were sold at X percent loss if the overall इतना। सवाल समझाते हैं थोड़ा सा कि अगर मान लीजिए कुछ सामान है, उसका 35% प्रॉफिट पे बिकता है और बचा हुआ एक्स परसेंट लॉस पे बिकता है और ओवरऑल घाटा हो जाता है, तो बताओ एक्स की वैल्यू क्या है। बहुत ही आसान है, आप ऐसे मान लीजिए 100% की बात हो रही है, 100% में से 35% है तो रिमेनिंग कितना हो गया 65%। इसको बेचा 65% प्रॉफिट पे और इसको बेचा एक्स परसेंट लॉस पे, और जो ओवरऑल है ओवरऑल लॉस आ गया। ओवरऑल कितना आ गया माइनस बारह परसेंट। ये सवाल का फ्रेम है। सॉल्व कैसे करोगे तो आप लिखोगे सॉल्यूशन। सबसे पहले आप बोल रहे हो कि अगर मैं इसको 35 और 65 सिंप्लीफाई कर दूं, यानी इसको 7 और 13 कर दूं, यानी आप टोटल कह सकते हो कि अगर 20 थे ना, 20 में से 7 और 13, 7 पे आपका 65% का प्रॉफिट है, 13 पे आपका एक्स परसेंट का लॉस है। तो मैं वेटेड एवरेज कैसे निकालूंगा? बहुत ही सिंपल है। अगर हमारे पास यहाँ पे आउटपुट है और यहाँ इनपुट है तो आप बोलोगे seven into sixty five minus तेरह into x divided by twenty, और इसकी वैल्यू दे रखी है आपको माइनस बारह परसेंट। इसको इधर कर दोगे तो ये आपका आ जाएगा माइनस दो सौ चालीस। इसको इधर भेज दो, इसको इधर भेज दो, तेरह इंटू एक्स परसेंट की वैल्यू आ गई। अगर मैं इसको इधर भेजूंगा, इसको इधर भेजूंगा, प्लस हो जाएगा। इसको भी निकाल लो, सात पंजे पैंतीस और तीन सात फोर फिफ्टी फाइव, तो यहां पर आपका आ गया जीरो और टू फोर्टी, ऐसे लिख देता हूं फोर फिफ्टी फाइव और टू फोर्टी दोनों को जोड़ दो, फोर फिफ्टी फाइव एक आ गया और टू फोर्टी एक आ गया, फाइव नाइन, तो सिक्स नाइनटी फाइव। ये क्या हो गया, मिट गया कुछ, है ना। एक मिनट इसको सेट कर लेते हैं। हाँ, तो मैं इसको सीधा लिख देता हूं सिक्स नाइनटी फाइव, तेरह से काट दो, तेरह पंजे पैंसठ, बच गया आपका चार फोर्टी फाइव, और यहां पर आप कर दो तेरह पंजे पैंसठ और बच गया फोर्टी फाइव, और यहां पे मेरा आ जाएगा तेरह तिया उनतालीस, फिफ्टी थ्री पॉइंट समथिंग वाला, ये वाला आंसर है।
ये आंसर है। फिर से देख लो एक बार, ये क्वेश्चन का फ्रेम था, ऊपर क्वेश्चन का फ्लो चार्ट है कि 100% में से कुछ परसेंट पे ये प्रॉफिट है, कुछ परसेंट पे ये लॉस है, ओवरऑल ये। तो मैं ओवरऑल निकालने के लिए सोल्यूशन यहां से स्टार्ट है, ये सोल्यूशन नहीं है, क्वेश्चन है, एक तरीके से क्वेश्चन है, ठीक है। तो हमने बोल दिया इसका रेशियो मैं ऐसे ले सकता हूं, एक तरीके से कह सकता हूं कि टोटल मेरे पास 20 आर्टिकल थे, 20 गुड्स थे, जिसमें से 7 पे 65% का प्रॉफिट है, 13 पे एक्स परसेंट का लॉस है, ठीक है। तो आप बोलोगे अगर मैं weighted average this into this और यहां पे minus this into this divided by 20, इसका ओवरऑल, ठीक है। नेक्स्ट, एक वेजिटेबल वेंडर ने क्या किया, 100 किलो पोटैटो खरीदे, 19 रुपीस पर केजी के हिसाब से खरीदे, उसने 100 रुपए कार्टेज पे भी लगा दिए। अब उस 100 किलो में से 60 किलो पोटैटो 50% प्रॉफिट पे, half of the remaining 40% profit पे, half of the still remaining 25% profit पे। तो what profit should he aim for the for when selling the ultimate remaining, जो लास्ट में ओवरऑल बचा है, ओवरऑल प्रॉफिट दे रखा 42। आप मुझे बताइए 100 की बात हो रही है, 100 टोटल है, ये सब इस डेटा की जरूरत ही नहीं है, इस डेटा की जरूरत ही नहीं है। आप सीधा देखो, 100 में से 60 किलो, 60 50% प्रॉफिट पर है, यानी कि 60 50% प्रॉफिट पर है, ठीक है। हाफ ऑफ द रिमेनिंग, 100 में से 60 चले गए, बचे कितने, 40, तो 40 का हाफ कितना आएगा, 20, यानी कि जो 20 है ये आपका आ गया हाफ ऑफ द रिमेनिंग, ये आपका 40% प्रॉफिट पर है, ठीक है। अब बच गया रिमेनिंग 20। अब half of the still remaining, यानी यहां पे फिर से 10, तो ये जो 10 है इस पे 25% का प्रॉफिट है, और जो बच गया 10 इसका नहीं पता आपका कितना प्रॉफिट है, इस पे मान लो आंसर, आंसर लिख लो। और ये ओवरऑल अगर मैं बात करूं, इस ओवरऑल की वैल्यू कितनी है, अब ये तो प्रॉफिट है सारा, प्रॉफिट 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 42। तो मैंने बोला अगर 60 पे 50% यानी कि यहां पर कितना आ गया 30, ठीक है, 30% हो गया क्योंकि 100 किलो खरीदे थे, ये बेनिफिट है हमारा, ठीक है। यहां पर कितना आ गया, अगर 20 का 40% निकालोगे 8, ठीक है। और अगर मैं यहां पे निकाल रहा हूं ये कितना आ गया 2.5, भाई इसका निकाल रहा हूं 2.5, और यहां पर आपका आ गया 10 इंटू आंसर ले लो या एक्स ले लो जो भी है परसेंटेज, और यहां पर आपका आ गया 42, ठीक है। ये मेरा कितना आ गया 38, और यहां पर आप बोल रहे हो, हम्म, थर्टी एट और फोर्टी पॉइंट फाइव, यानी इसमें से माइनस, ये पूरा लिख देंगे फोर्टी पॉइंट फाइव माइनस कर दो, यानी टेन इंटू एक्स बराबर फोर्टी टू, फोर्टी पॉइंट फाइव, यानी कितना आ गया आपका वन पॉइंट फाइव। तो इसको नीचे भेज दो, यानी point one five, point one five आ गई एक्स की वैल्यू, खत्म। अब मैंने एक्स कह लूं या आंसर कह लूं एक ही बात है, ये मैंने एक्स लिख दिया आंसर लिख दिया एक ही बात है। मैं यहाँ पे वेरिएबल ले रहा था एक, तो मेरा आंसर आ गया पॉइंट वन फाइव, यानी परसेंटेज ही निकालना था, पंद्रह परसेंट प्रॉफिट। मैंने क्या किया एक बार फिर से देखो मैंने किया क्या। इसने बोला भाई सौ किलो पोटैटो खरीदते हो, आपने सीधा प्रॉफिट इक्वेट कर दिया, प्रॉफिट यहां पर भी आ रहा है, प्रॉफिट यहां पर, ओवरऑल प्रॉफिट फोर्टी टू परसेंट आ रहा है। आपको ये बोल रहा है कि मैंने सौ परसेंट में से सौ, सौ परसेंट के बराबर ले लिया, बस सिंपल। तो आपने बोल दिया अगर सौ परसेंट में से सीधा सीधा अगर मैं लिख रहा हूं तो बचा साठ परसेंट, इस पे पचास परसेंट का प्रॉफिट है, रिमेनिंग हाफ का, रिमेनिंग, रिमेनिंग का भी हाफ, ये बीस, फिर रिमेनिंग का, बचे हुए रिमेनिंग का फिर हाफ, फिर अल्टीमेट जो रिमेनिंग बचा, अल्टीमेट रिमेनिंग बचा दस, तो यहां पे कितना प्रॉफिट होगा, ये होगा, सीधा था, ठीक है। अगर आप लोगों को एक क्वेश्चन आ गया तो ये वाला करके दिखाऊं और फिर मैं करके दिखाता हूं। आई होप आपने ट्राई किया होगा। एक शॉपकीपर ने एप्पल्स खरीदे, थर्टी सिक्स हंड्रेड के खरीदे कुछ एप्पल्स, उसने one fifth of them, one fifth of them कर दिया दस परसेंट लॉस पे, one fourth of the remaining, one fourth of the remaining भी कर रहा है वो पांच परसेंट लॉस पे, two third of the rest वो पंद्रह परसेंट प्रॉफिट पे। तो बताओ at what price should he sell the remaining. तो आपने बोल दिया एक काम करो, आप एक ऐसा नंबर ले लो जो वन फिफ्थ भी हो जाए, वन फोर्थ भी हो जाए, वन थर्ड भी हो जाए। तो मैं साठ ले लेता हूं क्योंकि मैंने पांच, चार और तीन का एलसीएम ले लिया। अब ये साठ है, इसका सबसे पहले वाली लाइन पढ़ो, he sold one fifth of the remaining, यानी इसका वन फिफ्थ हो गया ट्वेल्व, इसको बेचा इसने दस परसेंट लॉस पे, ठीक है, यहां तक पड़ गया ये वाला। One fourth of the remaining, remaining कितना है फोर्टी एट, तो इसका वन फोर्थ कर दो, फिर से बारह आ गया, वन फोर्थ करूंगा फोर्टी एट का तो बारह, इस पे इसने किया पांच परसेंट लॉस। अब आपने बोल दिया बच गए छत्तीस, two third of the rest, यानी छत्तीस का टू थर्ड करोगे कितना आ जाएगा, तीन से कर दो बारह चौबीस, इस पे इसने कर दिया पंद्रह परसेंट प्रॉफिट, तो बचे हुए, बचे हुए कितने बारह, इसको कितने रुपए पे बेचे। अब पहले तो प्रॉफिट निकाल लेते हैं, मान लो एक्स परसेंट का प्रॉफिट है, कितने में बेचे कि ओवरऑल सत्ताईस परसेंट का प्रॉफिट। देखो वेटेड एवरेज का क्वेश्चन है ये, ये सीधा हो गया। कैसे? आपने बोला बारह इंटू दस, ये बारह इंटू दस परसेंट बारह इंटू पांच परसेंट, चौबीस इंटू पंद्रह परसेंट, बारह into X percent divided by साठ, जिसकी ओवरऑल वैल्यू है आपकी सत्ताईस। एक्स की वैल्यू निकालते हैं, कितना आएगा बताओ। आप बोल रहे हो अगर हम सीधा देखें यहाँ पे बारह से उड़ा देते हैं पूरा, बारह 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 और यहाँ पे पांच कर देते हैं, एक सौ पैंतीस हो गया सत्ताईस, और यहाँ पे कितना आ गया माइनस दस परसेंट, माइनस पांच परसेंट, और यहाँ पे तीस परसेंट प्लस एक्स परसेंट। तो यहाँ पर कितना आ गया, यहाँ पर आपका आ गया पंद्रह, पंद्रह का पॉजिटिव माइनस करोगे यानी एक्स परसेंट की वैल्यू आ गई, माइनस करोगे तो एक सौ बीस, यानी कि ये जो बचे हुए बारह है ना उसको एक सौ बीस परसेंट के प्रॉफिट पे बेचना है। रुपए में कैसे निकालोगे, बहुत आसान है, देखो कैसे। आप बोलोगे जो हमने बोला हमने साठ कितने खरीदे थे, छत्तीस सौ के, तो बारह कितने के, आपने बोल दिया छत्तीस सौ का बारह बटे साठ कर लो यानी वन फिफ्थ, यानी कि आपने बोला आपने खरीदे थे सात सौ बीस रुपए के, कितने खरीदे थे, सात सौ बीस रुपए के। इसको अगर मैं एक सौ बीस परसेंट प्रॉफिट पे बेच रहा हूं, जब भी मैं प्रॉफिट पे बेचता हूं अगर एक सौ बीस परसेंट का प्रॉफिट है तो मैं सेलिंग प्राइस कैसे निकालूंगा, इसको टू पॉइंट टू कर दो, सॉल्व हो गया बस ये टू पॉइंट टू करते ही मतलब बहत्तर इंटू बाईस करना है, यानी वन फोर्टी फोर इंटू ग्यारह कर लो, ठीक है, तो फोर आ गया, एट आ गया, फाइव आ गया, वन आ गया, सॉल्व one five eight four. Same question है, उसी मेथड से कराया है, शायद आपने कुछ सीखा होगा वेटेड एवरेज से। लास्ट में इसने क्या किया कि अगर मेरे को पता चल गया कि ये वाला जो बारह है, ये वाला जो बारह है, ये अगर वन ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पे बेचा, यानी अगर साठ में से बारह, यानी कि वन फिफ्थ भी कह सकते हो, अगर साठ छत्तीस सौ के खरीदे तो बारह कितने खरीदे, सात सौ बीस के, तो ये सात सौ बीस की चीज कितने पे बेचनी है, एक सौ बीस परसेंट प्रॉफिट पे। तो जब मेरे को जब मेरे को दस परसेंट प्रॉफिट पे बेचना है तो आप कितने पे बेचते हो, सेलिंग प्राइस कितना होता है, आप बोलते हो आप इसको वन पॉइंट वन कर देते हो। मान लो आपको सौ परसेंट प्रॉफिट पे बेचना है तो आप सेलिंग प्राइस को क्या कर देते हो, सेलिंग प्राइस कैसे निकलता है, आप टू टाइम कह देते हो, टू टाइम, और मान लो अगर वन ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट है तो आप कितना बोलोगे, सेलिंग प्राइस कितना हो गया, टू पॉइंट टू हो गया। तो मैंने ऐसे ही कर दिया कि, कि सेलिंग प्राइस two point two time of CP, सब में सीपी है, सब में सीपी। आई होप मजा आया होगा, अगर मजा आया तो कमेंट सेक्शन में बताइए, ज्यादा मजा आएगा तो तुरंत मिल जाएंगे, कल ही मिल लेंगे, हल्का मजा आएगा तो फिर एक, एक आध दिन में मिलते हैं, ठीक है। चलिए, thank you so much, session dismiss, bye bye.